हालो अब्लायर वे दिए ब्लेंडे ऐलेवेशन कुट सो स्टार्ट करेंगे हम अपने नहीं पेरिया से बाइक रिटिंग बलंट लाइन बाइक रिटिंग रेडिंग रेकरी इस्टेट लाइन और हम इसी अपनी गाइडलाइन को यूज़ करेंगे थ्रू आउट अवर हेर कट हमने अभी एक अपनी गाइडलाइन क्रियेट करी है जगे हम चेक कर रहे हैं किया इवन है बोट साइट से अब जितने भी सेक्षिन है हमारे इस इस सेक्षिन निकाल रोक है यह सारे 45 डिग्री पर कर्ट होएंगे वर्टिकल सेक्षिन एट 45 डिग्री से क्या है कि हमें अपने बॉटम लेंद में हलका लेरिंग अफेक्ट मिलेगा और जिस्टे के इनकी लेंद्ध भी ज्यादा शॉर्ट नहीं होएगी बॉटम एरिया पर और हमें हलका लेरिंग अफेक्ट मिल जाएगा जिस्टे के इस हमारे बॉटम एरिया पर वोल्यूम भी आया था है हम सब्सक्राइब कर रहे हैं साथ के जाद हम इसे क्रॉस चेक करते जा रहे हैं आप इस अभी जैसे के क्लब कटिंग कर रहे हैं आप क्लब कटिंग जागा पॉइंट कर सकते हो जैसे के आपको और सॉफ्ट टेक्च्चर मिलें पॉट कर्ठ से क्या है हमें पुरा शार्प टेक्च्छर मिलता और पॉइंट कटिंग से हमें एक सख्टneg दिनलता है और हम इसको भी सेम वही 45 डिगरी पर कनेक्ट करते जाएंगे अपनी नीचे की गाइड लाइन को देखते हुए और एंड वन मोर तिंग जो मैं आपको बताना चाहूंगा कि होरिजॉंटल लेयरिंग में हमें हमारे जो लेयर्स हैं वो इनवर्ड में जाते हैं और जो हमारे वर्टिकल लेयर्स हैं वो हमेशा आउट वर्ड में जाते हैं आउट में जिस तरह के अगर किसी के बाल पतले हैं तो उनके उपर अगर आप होरिजॉंटल लेयर्स करेंगे तो उनके बालों में और जादा वालिम देखने को मिलेगा क्रॉस्चेक जरूर करते रहें डिया डिफ्रेंट वेस्ट प्रॉस्चेक आज यू चेकिंग इट होरिजॉंटली अब हमने ऊपर अपने ओक्सिपेटल एरिया से ऊपर का सेक्शन लिए जिसको कि हम होरिजॉंटली ही कट करेंगे अभी तक हमने वर्टिकल 45 डिग्री की है लेकिन अब हम नीचे की गाइडलाइन को देखते हुए होरिजॉंटल एट 90 डिग्री कट करने जा रहे हैं कि अब इसके बाद हमारे जितने भी सेक्शन है सभी होरिजॉंटल की कट रहने वाले हैं एट 90 डिग्री 90 और 60 डिग्री आफ रहे हुए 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 चब रह च्पारिट रहे हैं का रहे हैं में एक soft effect मिलता है point cutting के साथ-साथ मैं texturizing भी कर रहा हूँ उसको और ज्यादा soft effect देने के लिए अभी हमने side का section लिए और back side के section को as our guideline उसके हैं अभी मैं point cutting use कर रहा हूँ point cutting के साथ-साथ मैं texturizing और notching कर रहा हूँ जिसे के हमें और ज्यादा soft effect मिले आपको सब्सक्राइब को 90 degree पर ही cut करते जाना है कि सी horizontal 90 degree अभी मैं cross check किया है कि आपको cross check जरूर करते रहना अपनी work को कि ताके in the end result आपको और अच्छा मिले है कि हम दूसरी साथ पर आगे हैं बैक साथ से section लेकर इसको भी हम नाइंटी डिग्री पर ही cut कर रहे हैं कि पॉइंट के साथ साथ मैं texturizing भी कर रहा हूं इसी में से हम अपनी guideline लेकर आगे के section को cut करेंगे जोईन मांस्टर क्लास अवेलेबल सो अगर आप मास्टर क्लास जोईन कर सकते हैं अधरवाइस हमारे कोर्स का जो duration है वह one month का है जिसमें आपकी एवरी डे दे दो से तीन घंटे की क्लास होएगी बाकी फिर टॉक बड़ मास्टर क्लास तो फिर वह क्लास हमारी फॉम मॉर्णिंग तिल इविनिंग रहेगी जो के 7 डेज की है तो प्लीज वाट्सएप और कॉल में इस वाट्सएप और कॉल मी इस वांट तो जोईन और इस वांट तो गेट अल देटेल्स रिलेटेड विद आवर कोर्स अब हमने बैक सेक्शन पर भी होरिजॉंटल सेक्शनिंग करनी है अभी हमने इसको जो बैक सेक्शन हमने निकाला था होरिजॉंटल उसको हमने दो में डिवाइड कर दिया और अब हम राइट साट पर वर्क कर रहे हैं थूपॉइंट कर रहे हैं और इन नीचे से ही एक सेक्शन लेकर उपने उपर कर रहे हैं और in the end हम अभी face framing कर रहे हैं because जैसे के हमारे सारे hairs हमारे face के हमारे front में fall करेंगे तो that वो अच्छे लगें तो that उसके लिए हम हमेशा face framing उसकरते हैं as you can see so guys if you want to join my car courses do a WhatsApp or call me for more details thank you you